दोस्तों, A and B orders are issued by, यानी ए आर्डर बी आर्डर हिंदी में अगर कहेंगे तो का आदेश और खा आदेश किसके द्वारा जारी किए जाते हैं। आपको चार ऑप्शन, चार, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए सुपरिटेंडेंट आरएमएस, यानी कि रेल डाक व्यवस्था के अधीक्षक के द्वारा, जिन्हें एसआरएम या एसएसआरएम भी कहा जाता है। Question number 52, A orders are orders issued prescribing changes is, यानी वो कह रहा है कि ए ऑर्डर यानी कि का आदेश जो है जो जारी होता है वो किस चीज में जो है दोस्तों परिवर्तन के लिए होता है। तो ये होता है सॉर्टिंग लिस्ट में परिवर्तन के लिए, चाहे सॉर्टिंग लिस्ट में जो है चेंज कह लीजिए, चाहे अल्टरेशन इन सॉर्टिंग लिस्ट कह लीजिए। तो इस प्रकार जो 52 का सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन बी सॉर्टिंग लिस्ट। चलिए अगले दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि B orders are issued for, यानी जो बी आर्डर है या खा आदेश है ये किस लिए जारी होते हैं। तो दोस्तों चार आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, तो मैं आपको पहले ही जो मैं बता चुका हूं कि सॉर्टिंग लिस्ट का जो चेंज होता है वो अल्टरेशन इन सॉर्टिंग लिस्ट या चेंज इन सॉर्टिंग लिस्ट जो भी होता है वो आपका ए ऑर्डर करता है। बी ऑर्डर जो आपका जारी होता है वो गाइडेंस के लिए होता है और उसमें जो है सॉर्टिंग लिस्ट में जो है चेंजेस शामिल नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, और जो बी आर्डर जो होता है वो गाइडेंस कहाँ का होता है वो, इसको एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना है। जैसा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, तो इस क्वेश्चन में आपका ऑप्शन सी सही है। तो आपको एक तो ये मेल ऑफिस में ध्यान रखना है कि कहाँ के सबऑर्डिनेट है। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी, तो जो वो सबऑर्डिनेट हैं वो मेल ऑफिस के होंगे। ठीक है दोस्तों, और इसमें जो है सॉर्टिंग लिस्ट चेंज नहीं की जाएगी। तो यानी 53 का जो है वो सही आंसर है option C, B order issued for option C. 54 देखिए क्या कह रहा है, the letter dash will be prefixed to the letter B in the case of B order issued in connection with the disposal of camp article camp bag for high official. यानी जो उच्च अधिकारी जब आपके टूर पे होंगे तो उनकी जो कैंप वस्तुएं आएंगी तो बी आदेश उसमें जारी होगा गाइडेंस के लिए, तो उसके आगे क्या लगा होगा कैंप वस्तुओं के, चार विकल्प दिए गए तो इसमें आपका टी लगा होगा, इसलिए उन्हें क्या कहते हैं, टी बी ऑर्डर कहते हैं या टूर बी ऑर्डर भी कहा जाता है। तो इस 54 का सही आंसर होगा टी को जो है प्रीफिक्स किया जाएगा, तो सही ऑप्शन होगा टी, टी बी ऑर्डर। तो टी प्रीफिक्स होगा तो टी बी ऑर्डर यानी tour B order. Question number 55 वही कह रहा है TB order in issued with in connection with the disposal of, कि टीबी ऑर्डर दोस्तों किस लिए जारी किए जाते हैं। तो टीबी ऑर्डर मैंने आपको बता दिया कि कैंप आर्टिकल और कैंप बैग के लिए जारी होते हैं, तो 55 का जो है ऑप्शन सी आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 56 क्या कह रहा है कि ड्यू मेल लिस्ट के बारे में, दोस्तों 56 जो है आपका वो ड्यू मेल लिस्ट के बारे में बात कर रहा है और उसमें जो है ड्यू मेल लिस्ट के पैटर्न दिए हुए हैं और कोई ऑप्शन दिए हुए हैं, अब आपको सही ऑप्शन छाटना है। ड्यू मेल लिस्ट सोज, तो जो दोस्तों ड्यू मेल लिस्ट में क्या होता है, पहला ऑप्शन दिया है द डिटेल ऑफ बैग्स यानी ट्रांजिट सेक्शन और मेल ऑफिस से पाने वाले बैग का रिसीट डिस्पैच। दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है पोस्ट ऑफिस और आरएमएस से पाने वाले बैगों का रिसीट डिस्पैच। तीसरा ऑप्शन दिया, ऑप्शन दिया all detail received and dispatch by a TMO section.
यानी टीएमओ सेक्शन में जो बैग प्राप्त होते हैं। तो 56 का जो है ड्यू मेल लिस्ट में जो है ये तीनों पार्ट होते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बी सी और तीनों करेक्ट है, इसलिए आपका सही आंसर होगा option D, all of the above. 56 का सही आंसर है option D. Question number 57 देखिए, ठीक है, फिर ये क्या कह रहा है कि ड्यू मेल लिस्ट में जो है दोस्तों क्या होगा। ठीक है, तो उसमें कह रहा है कि, अ, मेल लिस्ट के बारे में कह रहा है कि कब लूज आएगा, ट्रांजिट बैग का इस्तेमाल होगा, अकाउंट बैग बीओ बैग में क्या होगा, ठीक है, और क्या होगा और इसमें क्या होगा। तो ये जो ड्यू मेल लिस्ट जो होता है तो उसमें जो है ये चारों चीजें फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये चारों चीजें उसमें दी गई होती हैं। क्वेश्चन भी आपका कह रहा है do mail list will show, फिर read above statement carefully and choose the correct option. तो आपके ये चारों ऑप्शन जो है दोस्तों सत्तावन में वन टू थ्री फोर जो भी स्टेटमेंट आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ड्यू मेल लिस्ट के बारे में ये चारों स्टेटमेंट ट्रू हैं। ठीक है, तो आपको एक सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि ट्रांजिट बैग कहाँ होता है, ड्यू मेल में होता है, अकाउंट बैग कहाँ होते हैं, ड्यू मेल में होते हैं। तो ये चारों ऑप्शन अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको ड्यू मेल लिस्ट क्लियर हो जाएगी पूरी। तो 57 का जो है सही ऑप्शन है ऑप्शन डी। दोस्तों फिर एक होती है सॉर्टिंग लिस्ट, कह रहा है sorting list will show for what option mail bag registered bag are to be made up. तो एम ए डी ई होगा दोस्तों, एम ए आई डी लिखा हुआ, इसको एम ए डी ई मानिए। तो what option parcel mail article made may be send direct and the manner in which they must be dispatched. तो सॉर्टिंग लिस्ट में ये दोनों बातें होती हैं कि किन डाकघरों के लिए जो है मेल बैग और रजिस्टर बैग बनाया जाएगा, ये भी आपके सॉर्टिंग लिस्ट में होता है, और किन कार्यालयों को जो है पार्सल मेल डायरेक्ट भेजी जाएगी या पार्सल मेल अलग बैग बनाकर भेजेगी, किस तरीके से भेजी जाएगी। तो ऑप्शन ए और बी दोनों चीज़ों का विवरण जो होता है आपकी छटाई सूची या सॉर्टिंग लिस्ट में दिया होता है, इसलिए यहाँ पे आपका 58 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। 59 देखिए, side on which the address is written termed as, यानी जिस पोर्शन पर या जिस तरफ जो है पता लिखा जाता है उसको क्या कहा जाता है दोस्तों। तो इसका सही ऑप्शन है फेस। 59 बी फेस यानी कि पत्र का मुख। चलिए फिर दोस्तों 60 में आ जाइए। 60 में कह रहा द टर्म फेसिंग मीन्स, कि जो फेसिंग है उसका क्या मतलब है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है आपका option A, the arrangement of article with the address side upwards and the address type the same direction, यानी कि पत्रों को इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाए कि जो पता लिखा हुआ है वो ऊपर की ओर हो और जो सारे भी पते हों वो एक ही दिशा में हों। तो क्वेश्चन नंबर 60 का सही आंसर है ऑप्शन ए, ये फेसिंग की परिभाषा है। ठीक है दोस्तों, 60 का ए।
क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि find the correct statement about the beat और definition ऑफ बीट, यानी बीट की क्या परिभाषा। दोस्तों जो मैंने आपको यहाँ पे आपको चार विकल्प दिए हुए हैं, तो मैंने आपको जब पढ़ाया तभी बताया था कि आरएमएस के लिए बीट की परिभाषा दूसरी है, पोस्टल ओवरसियर के लिए दूसरी, और वितरण, वितरण के मामले में बीट की परिभाषा दूसरी है। तो यहाँ पे जो ए बी सी और तीनों स्टेटमेंट दिए गए हैं कि जब हम आरएमएस की बात करेंगे तो स्टीमर लाइन और सेक्शन होगा, रेलवे होगा। पोस्टल ओवरसियर या डिलीवरी एजेंट की बात करेंगे तो जिस एरिया में जो है वो ड्यूटी परफॉर्म करते हैं, यानी कि वो डाक बांटते हैं, और बीट में हमेशा डाकघर भी शामिल होता है, क्योंकि जो भी डाकघर होता है वो किसी न किसी पोस्टमैन के द्वारा ही वहाँ के एसपीएम के आर्टिकल्स बढ़ती हैं या ऑफिस के आर्टिकल बढ़ती है। तो इसलिए जो ए बी सी तीनों स्टेटमेंट आपको दिया हुआ है 61 में, ये तीनों सही है, इसलिए 61 का सही आंसर है ऑप्शन डी, विकल्प डी सही है। क्वेश्चन नंबर 62 देखिए क्या कह रहा है। 62 कह रहा है the expression camp correspondence means letter other article camp और विथ एनी अदर प्रेस्क्राइबर, यानी जो कैंप आर्टिकल होता है वो जो उसमें पता जो लिखा होता है वो कैसा होता है, उसके बारे में ये बात कर रहा है कि जो कैंप लेटर आएगा वो किस प्रकार के पते पर आएगा। तो इसका ऑप्शन है B, without the addition of name. पहले कॉलम फुल इन द ब्लैंक्स में होगा कि पोस्ट टाउन का नाम नहीं लिखा होगा, और कैंप बैग है तो intended for high officer and tour, जो उच्च अधिकारी आपके टूर पर होते हैं। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, पोस्ट टाउन का नाम नहीं लिखा होगा, तो सही ऑप्शन है 62 का ऑप्शन बी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 63 जो है आपको लेट लेटर्स के बारे में पूछ रहा है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 63 में का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी जो भी letter presented at a window of post office और मेल ऑफिस और posted in the letter box of mail office after the prescribed hour of closing of mail but within the interval allowed for posting of such letter with the prescribed late fee affixed in the addition of postage. यानी कि दोस्तों जो भी जो है मेल ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस में या मेल ऑफिस में, और जो लेटर बॉक्स की बात अगर हम कर लेंगे तो वो मेल ऑफिस का होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑप्शन बी सी मिलता जुलता है, लेकिन ऑप्शन बी गलत है क्योंकि यहाँ letter box of post office दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन बी आपका गलत है। तो ऑप्शन सी आपका सही है। तो जो लेटर बॉक्स होगा वो कई बार यही पूछ लेता है कि लेट लेटर जो है कहाँ के लेटर बॉक्स में पोस्ट होगा, तो वो पोस्ट होता है मेल ऑफिस के। तो लेट लेटर की अगर परिभाषा की बात करें तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। Question number 64 are stamped, किन चीजों पे जो है detained late fee not paid का स्टैंप लगाया जाता है और डिटेन्ड टिल नेक्स्ट डिस्पैच, और अगले उसमें डिस्पैच किया जाता है। तो दोस्तों ये होता है 64 का आपका ऑप्शन सही है डी, टू लेट लेटर। तो जो भी टू लेट लेटर होते हैं उनको आप जानते हैं कि उनको रोक लिया जाता है और उनको मोहर लगा दी जाती है detained late fee not paid. फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 65 कहता है too late late letters are stamped with, यानी कि जो टू लेट लेटर हैं आपके उन पे हम क्या मोहर लगाएंगे। तो 64 में मैं जैसा कि डिस्कस कर चुका हूँ detained late fee not paid की मोहर टू लेट लेटर पर लगती है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। फिर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 66 आपकी बात करता है मिसेंट आर्टिकल इज, तो मिसेंट आर्टिकल क्या है? तो यहाँ आपका ऑप्शन बी सही है, an article which has been erroneously forwarded by an office to an office other than the office of destination और by a route other than the prescribed one, यानी कि वो वस्तु जो एक डाकघर से दूसरे डाकघर को जो है भेज दी गई है सही जगह के बजाय। जैसे मान लीजिए कि कोई डाक है वो ए ऑफिस से बी ऑफिस को भेज दी गई है, बल्कि वो सी ऑफिस में जानी थी, तो अगर तीन ऑफिस जो है गलत चली जाए तो वो आपका मिसेंट डाक होती है। या जो रूट आपका एक प्रिस्क्राइब है, जैसे मान लीजिए कि चेन्नई से सीधा दिल्ली जाना है, तो ऐसा नहीं कि उसको आप पहले गुजरात भेज दीजिए, अहमदाबाद, फिर दिल्ली भेजिए, तो रूट आप चेंज भी नहीं करना, तो जो भी रूट चेंज होकर डाक आती है वो भी मिसेंट डाक कहलाती है। तो 66 का ऑप्शन सही है आपका B, erroneously forwarded an office to another office of destination और by route other than the prescribed one. Question number 67 क्या कहता है दोस्तों, मिसडायरेक्टेड आर्टिकल क्या है? मिसेंट आपने ऊपर पढ़ा तो मिसडायरेक्टेड आर्टिकल, तो इसका सही ऑप्शन है option number A, a vernacular article. Vernacular article means होता है क्षेत्रीय भाषा का वस्तु कि on which incorrect destination has been written in English by the office of posting, यानी कि जैसे मान लीजिए कोई मलयालम या तेलुगु या कन्नड़ में तमिल में लिख रहा है, तो जो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग है उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करता है और सपोज कीजिए कोलकाता की जगह कुछ और लिख देता है या औरंगाबाद लिखता है, तो औरंगाबाद आपका महाराष्ट्र में भी है और बिहार में भी है, स्टेट नहीं लिखता, तो उसके पते के ट्रांसलेशन के कारण अगर आर्टिकल गलत चली जाए तो उसको मिसडायरेक्टेड आर्टिकल कहा जाता है। तो 67 का आपका सही आंसर है option A. Question number 69 देखेंगे दोस्तों, trial card are employed for the purpose of, कि जो आपका जो है दोस्तों ट्रायल कार्ड है वो किस लिए बनाया गया है, तो ये बनाया गया है determining the relative advantage of alternative mail routes और the cause of detention of article, यानी कि हम किस रास्ते से या किस माध्यम से डाक भेजें तो उसके लिए नए रास्ते, अल्टरनेट रास्ते या मेल रूट के पता लगाने के लिए। और जैसे कि ट्रायल कार्ड जा रहा तो रुक रहा तो बाद में हम ये पता लगाते हैं उससे कि क्यों आर्टिकल डिटेन हो रही, क्यों आर्टिकल रोकी जा रही है। तो क्वेश्चन नंबर 69 का सही आंसर है ऑप्शन सी। देखिए क्वेश्चन नंबर 70 भी आपका दोस्तों अगला ट्रायल कार्ड पे ही है। Trial card contain certain printed column, these column should be carefully filled in by the, यानी दोस्तों जब आप पढ़ेंगे definition तो आप देखेंगे कि जो है ट्रायल कार्ड में चार पांच कॉलम दिए होते हैं, तो वो कॉलम कौन भरेगा? हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट बिल्कुल, post master और supervisor of each office, हाँ जहां जहां जाएगा वहां के पोस्ट मास्टर या सुपरवाइजर बिल्कुल भरेंगे। सेक्शन हैंडलिंग, जिन सेक्शनों से होकर गुजरेगा वो भी। तो दोस्तों यहाँ 70 का जो सही ऑप्शन आपका निकल के आएगा ऑल ऑफ दी एबव, यानी जो प्रिंटेड कॉलम है वो केयरफुली किसके द्वारा फिल किए जाएंगे, इन तीनों के द्वारा। तो 70 का सही ऑप्शन है आपका 70 का ऑप्शन डी। दोस्तों 71 क्या है, फिर देखिए trial card are return in, दोस्तों जो ट्रायल कार्ड होता है उसको कैसे वापस किया जाता है, तो ये वापस किया जाता है इन ए departmental इन्वेलप, एक विभागीय लिफाफा में। अब एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ट्रायल कार्ड किसको वापस कर किया जाता है, यानी trial card are return to whom, तो ये उसको वापस किया जाता है जो जिस ऑफिसर ने इसको जारी किया होता है तो उसी को जारी करते हैं। तो अगर यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि trial card are return to return in a departmental envelope, तो रिटर्न अगर किसको होता है, रिटर्न किसको करेगा, रिटर्न किसको करेगा, ऑफिसर को करेगा। किसको, ऑफिसर को जिसने इसको इशू किया है, ऑफिसर ऑफ इशू को रिटर्न करेगा। चलिए 71 का सही ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला देखते हैं 72, trial card should be forwarded by the route if any mark therein and should not be included in any. यानी ट्रायल कार्ड को पहली बात तो एक क्वेश्चन आपका यही बन सकता है कि ट्रायल कार्ड को किस रूट से फॉरवर्ड किया था, तो जिस रूट से या तो वो आया है या जिस रूट पे उस पर लिखा गया है कि नहीं नहीं हम नया रूट ढूंढ रहे हैं, तो ये जो डिस्क्राइब रूट है चेन्नई से दिल्ली का वैसे नहीं जाएगा, ये चेन्नई से पहले बैंगलोर जाएगा फिर बैंगलोर से दिल्ली जाएगा। तो एक तो आपका क्वेश्चन इस प्रश्न में ही छुपा हुआ है क्वेश्चन कि वो मार्क रूट से जाता है। फिर ये कह रहा है should not be included in any, कि ट्रायल कार्ड को कहाँ नहीं शामिल किया जाना चाहिए छटाई के दौरान, तो इसको नहीं शामिल किया जाना चाहिए स्टेशन बंडल में, यानी आपका 72 का दोस्तों ऑप्शन बी सही है। आखिरी question, form number of trial card is, दोस्तों ट्रायल कार्ड का फॉर्म नंबर क्या है, तो एम ट्वेंटी सिक्स ए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मिलते जुलते ऑप्शन है एम ट्वेंटी सिक्स से, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ आपका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, यानी कि twenty six A, M twenty six A. तो दोस्तों इसलिए जब भी कभी नंबर।